I am Shashank and welcome you to Shashank study circle. तो आज हम आपके लिए फिर से प्रेजेंट हैं class 10 के एनसीईआरटी का सॉल्यूशन को लेके। तो इससे पहले मैंने Real number की इंट्रोडक्शन और यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का वीडियो दे चुके हैं, तो आप जाकर पहले उसे देख लीजिए ताकि ये चैप्टर आपको समझने में काफ़ी आसानी हो। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अच्छा लगे तो कमेंट में लिखिए कि हाँ आपको वीडियो कैसा लगा और किस पार्ट, कौन सा पार्ट आपको ज़्यादा अच्छा लगा वो भी लिखिए। और तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है, कहता है निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करें यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, तो आप जाकर उसे देख लीजिए तो समझ में आएगा। तो देखिए ये प्रश्न जो है आपका क्वेश्चन नंबर 3 मैंने इंट्रोडक्शन में बता चुके हैं, जो मैंने यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का बताया, ये प्रश्न मैंने वहाँ हल कर चुका है, ठीक है। तो ये दोनों प्रश्न का हम हल करेंगे। तो देखिए इस प्रश्न में जो सबसे बड़ा है उसको ए मानिए, ठीक है। तो 225 ए हो गया, बी का वैल्यू 135 हो गया। तो ठीक है, लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, ठीक है। तो उसका पहले फॉर्मूला लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है। तो फॉर्मूला है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो 225 बराबर 135 हो गया। अब 135 को कितने बार लगाएंगे तो 225 आएगा। तो 135 के पहाड़ा आप पढ़िएगा तो 225 नहीं आता है, दो बार में 270 आता है। तो एक बार में शेष क्या बच गया आप क्या 90। तो क्या 90 जीरो के बराबर है? जब तक यहाँ आर का वैल्यू जीरो नहीं आ जाता तब तक लगाना है, ठीक है। अब देखिए 225 का काम खत्म, अब आ गया आपका 135, ठीक है। अब ये जो बी था ये ए बन गया। अब देखिए जो आर था वो बी बन गया, तो 90 का ही 90, 90 अब 45 शेष बच गया, तो 45 भी जीरो के बराबर नहीं है। अब चलिए, अब इसीलिए जो अगला ए है वो 90 हो जाएगा, जो बी था वो 45, तो 45 दूनी 90, ठीक है। तो यहाँ जो जीरो आ गया, तो इसीलिए एच सी एफ ऑफ एक सौ पैंतीस कॉमा दो सौ पच्चीस बराबर पैंतालीस आंसर हो गया आपका, ठीक है। चलिए यही था। दूसरा प्रश्न देखिए, का इसमें देखिए ए का वैल्यू जो है आपका है अड़तीस दो सौ बीस और बी का वैल्यू है एक सौ छियानवे। क्वेश्चन देखने में काफ़ी बहुत बड़ा लग रहा है, बाप रे 5 अंकों का प्रश्न है, बट बहुत आसान है। तो यहाँ भी लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, ठीक है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, कुछ है नहीं इसमें, काफ़ी आसान है।
तो अड़तीस दो सौ बीस यानी ए बराबर बी क्यू प्लस आर लिख लें ताकि और देखने में अच्छा लगे। एक सौ छियानवे में से यदि एक सौ पंचानवे का गुना करते हैं तो अड़तीस दो सौ बीस आता है, ठीक है। तो इसीलिए एच सी एफ ऑफ अड़तीस दो सौ बीस कॉमा एक सौ छियानवे बराबर आ गया हमारा आंसर एक सौ पंच एक सौ सॉरी एक सौ छियानवे है, तो इसका आंसर एक सौ पंचानवे आया, ठीक है, क्योंकि ये कटा कितने बार में, एक सौ पंचानवे बार में। तो ठीक है, यही हमारा आंसर था। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक six Q comma six Q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है। यानी ये यहाँ नहीं दिया है कि ये वर्ग है या फिर घन है। आपके आगे इसी चैप्टर में क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको यहाँ पर वर्ग दिया है, क्वेश्चन नंबर फाइव में घन दिया है। तो यहाँ ना तो वर्ग का एक सिंपल संख्या है जो कि एक इसके रूप का होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हल लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले संख्या मान लेते हैं, लिखते हैं माना कोई धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, ए और बी है, मान लेते हैं संख्या है ए और बी है, ठीक है। और देखिए यहाँ बी का वैल्यू मान, देखिए बी क्यू प्लस आर इस रूप में दिख रहा है, तो यहाँ बी का वैल्यू छः दिख रहा है, तो हम भी बी बराबर छः मान लेते हैं। चलिए तो हो गया यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, क्योंकि ये जो पूरा 1.1 जो चैप्टर है वो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर ही डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसीलिए जो भी प्रश्न आपको दिखे उसमें लगभग आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका लगाना ही है। तो चलिए उसके अनुसार हो जाएगा इस ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर, ठीक है, जहां आप जानते हैं इसके अनुसार कि क्यू का जो मान होता है वो जीरो से, ठीक है, छोटा हो या बराबर होना चाहिए, तभी ना हमारा जो आएगा आंसर आएगा। और वैल्यू दिया नहीं है कुछ, और आर का जो मान आना चाहिए वो जीरो आना चाहिए, एक आए, दो आए, तीन आए, चार आए या पाँच आए, क्योंकि देखिए हाईएस्ट संख्या पाँच तक है। अब इसमें से हमें विषम संख्या को छांटना है तब बनाना है, ठीक है, ऐसे नहीं कि, क्योंकि आप जानते हैं कि जो आर होता है, ठीक है, संख्या में आर है और बी होता है, तो बी का वैल्यू यहाँ छः दिया है, तो जो बी होता है वो आर से बड़ा होता है और जो आर होता है वो जीरो से बड़ा या बराबर होना चाहिए, ठीक है, तभी हमारा जो आंसर है वो आएगा। चलिए तो इसीलिए, ठीक है, इसलिए हो जाएगा हमारा ए बराबर सिक्स क्यू, सबसे पहले सिक्स क्यू या सिक्स क्यू प्लस वन या six Q plus two, six Q plus three, सिक्स क्यू प्लस फाइव, ठीक है, मान लेते हैं, इतना मान लेते हैं, ठीक है, चार हमने नहीं लिया, ठीक है। तो चलिए इस रूप का है। अब देखिए हम क्या करते हैं, बारी बारी से हम चेक करेंगे। सबसे पहले हमको सिर्फ लेना है विषम को, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखिए जो भी संख्या दिया है एक तीन पाँच, ये विषम संख्या, हमको धनात्मक संख्या कहीं लेने बोला ही नहीं है। तो हम लेंगे सिक्स क्यू प्लस वन बराबर, हम इसको लिख सकते हैं ना two into three Q plus one, ठीक है, लिख सकते हैं टू इंटू थ्री क्यू। अब जो है यहाँ थ्री क्यू है, ठीक है, यहाँ जो हमारा थ्री क्यू है इसको मान लेते हैं के वन, तो जो आंसर हो जाएगा two K one plus one. चलिए तो हो गया। अब लेते हैं सिक्स क्यू प्लस थ्री, ठीक है, तो यहाँ भी हो जाएगा, यदि इसमें कॉमन ले लें हम तो three Q plus one common ले लेते हैं। देखिए वन टू जा टू, तो घट कितना रहा, वन घट रहा। अब इसको मान लेते हैं के टू, क्या मान लेते हैं के टू, तो जो वैल्यू आ जाएगा हमारा two K two plus one. अब ले लेते हैं सिक्स क्यू प्लस फाइव, देखिए यहाँ भी two into three Q plus two, two two ज़ा फोर, तो घट कितना रहा वन, क्योंकि फाइव चाहिए, तो हो जाएगा two K three plus one, इसको मान लेते हैं हम के थ्री, ठीक है। तो अब देखिए क्या कर लेते हैं, इस प्रकार, इस प्रकार क्या हो जाएगा आपका कि six Q plus one comma six Q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव यदि टू के प्लस वन के रूप में है, टू के प्लस वन के रूप में है, क्योंकि देखिए यहाँ अगर वन टू हटा दीजिए तो सभी टू के प्लस वन के रूप में आपको दिख रहे हैं, जहाँ के क्या है एक पूर्णांक है। याद रखना है कि के जो होना चाहिए वो पूर्णांक होना चाहिए, वो अपूर्णांक संख्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन क्या ये संख्या दो से विभाजित है? क्योंकि आप जानते हैं किसी भी संख्या में, किसी भी धनात्मक संख्या में यदि एक जोड़ दिया जाए लास्ट में, खासकर सम संख्याओं में, तो वो संख्या विषम हो जाती है। जैसे मैं एग्जांपल आप समझिए, दो गुने दो आपने चार दिए तो दो से, लेकिन यदि हम एक जोड़ देते हैं तो क्या संख्या दो से विभाजित है? नहीं। तो इसी प्रकार यह जो संख्या है वो दो से विभाजित नहीं होगी, इसलिए यह संख्या क्या हो जाएगी? विषम संख्या। इसलिए ये दो से विभाजित नहीं है। क्या है? दो से विभाजित नहीं है, अर्थात ये विषम संख्याएं हैं। क्या है ये? विषम संख्याएं हैं, ठीक है। हमारा तो जो मानना था वो हमने माना, लेकिन देखा क्या, यहाँ जो संख्या आ रही है वो क्या है, विषम संख्या है। इसीलिए हम लिखेंगे, इसलिए इसलिए हम क्या आगे लिखेंगे, इसलिए ये सभी संख्याएं, ओ सॉरी हमने तो विषम संख्या लिख लेता है, इसीलिए लिखेंगे कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक, क्या लिखेंगे, धनात्मक विषम पूर्णांक संख्याएं जो होती है किस रूप में होती है, six q plus one comma six q plus three comma six q plus five के रूप की होती है, ठीक है। यही तो हमारा क्वेश्चन दिया था कि हमें सिद्ध करना है कि कोई भी पूर्णांक जो होता है six q plus one, six q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है, वो भी विषम पूर्णांक। ये नहीं दिया पूर्णांक में तो आप जानते हैं कि संख्या विषम और सम दोनों हो सकता है, विषम में भी यानी निगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव भी संख्या हो सकती है। तो इस प्रकार हमारा यह जो क्वेश्चन था हमारा सॉल्व हुआ, ठीक है। तो यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकॉन दबा लें और चैनल को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या बताइए जिसमें वे मार्च कर सकते हैं। अधिकतम संख्या बतानी है। अधिकतम संख्या देखिए इस प्रश्न में थोड़ा सा अथी किया है कि जहाँ भी आपको न्यूनतम संख्या निकालनी होती है तब आपको निकालना होता है सी एफ, और जब अधिकतम संख्या ज्ञात करनी होती है तब हम निकालते हैं एल सी एम। लेकिन इस प्रश्न में ऐसा नहीं है, इस प्रश्न में थोड़ा सा घुमाव किया है और इस प्रश्न में आपको एच सी एफ निकालना है। तो चलिए लिखते हैं इसका हल। तो चलिए लिखेंगे सबसे पहले जो प्रश्न में हमें निकालना है, उन स्तंभों की संख्या, उन स्तंभों की अधिकतम संख्या एच सी एफ छः सौ सोलह कॉमा बत्तीस, क्योंकि छः सौ सोलह हैं और देखिए समूह बत्तीस सदस्यों वाले समूह चाहिए, ठीक है, से प्राप्त होगी, से प्राप्त होगी, कैसे प्राप्त होगी वो हमें लिखना है। इसीलिए यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, क्योंकि हमने आपको बताया कि इस चैप्टर में सभी जो हैं वो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर ही आधारित प्रश्न है। ठीक है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से 616 बराबर बत्तीस गुने उन्नीस प्लस आठ। देखिए यहाँ आठ जीरो के बराबर नहीं है, इसीलिए अब जो हमारा नया ए है वो बत्तीस हो जाएगा और जो आर है वो हमारा बी हो जाएगा, इसीलिए आठ गुने चार प्लस जीरो। तो अतः यहाँ देखिए जो भाजक हो गया हमारा, तो भाजक का मान आठ प्राप्त हुआ। ठीक है, इसीलिए स्तंभों की अधिकतम संख्या बराबर आठ होगी। ठीक है, स्तंभों की अधिकतम संख्या बराबर आठ होगी, यही आपका आंसर है। ठीक है, ये हमारा जो चौथा प्रश्न है वो कहता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग कर दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। यानी जो q, यानी जो बीच में q होता है उसको हमें m मान के चलना है। तो चलिए इसको भी हल करते हैं, काफ़ी सिंपल है। और चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए। तो है लिखते हैं, माना कोई धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, माना कोई धनात्मक पूर्णांक a और b है, जहां b का वैल्यू बराबर तीन मान लेते हैं, क्योंकि यहाँ देखिए थ्री दिया हुआ है तो हम थ्री मानते हैं। ठीक है, तो यहाँ भी वही लिखना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, ठीक है, कि सब जगह यूक्लिड विभाजन ही लगाना है, तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से यहाँ याद रखिए उस प्रश्न में देखिए सिर्फ पूर्णांक दिया था, लेकिन यहाँ वर्ग कहता है तो हमें इसका वर्ग करना है। ठीक है, तो हो जाएगा a बराबर थ्री क्यू प्लस आर, ठीक है, क्योंकि b का वैल्यू तो थ्री है, जहाँ q जो होना चाहिए वो छोटा होना चाहिए जीरो से, और r की जो वैल्यू है बराबर जीरो वन टू, क्योंकि देखिए यहाँ टू तक तो नहीं दिया लेकिन एक हम बढ़ा के लेते हैं। ठीक है, और जो q है, और आप जानते हैं कि जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए r, और r जो होना चाहिए b से छोटा, तो b का वैल्यू सॉरी यहाँ तीन दिया है तो हम यहाँ तीन लिखेंगे। ठीक है, तो चलिए इसीलिए हो जाएगा हमारा ए बराबर थ्री क्यू या थ्री क्यू प्लस वन या थ्री क्यू प्लस टू। चलिए तो वर्ग करना है तो ए स्क्वायर कर लेते हैं तो हो जाएगा थ्री क्यू का स्क्वायर या इसका भी वर्ग थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वायर या थ्री क्यू प्लस टू का स्क्वायर। चलिए तो ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू का स्क्वायर कितना हो जाता है नाइन क्यू स्क्वायर। तो नाइन क्यू को हम थ्री इंटू थ्री क्यू का स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। या इसका देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो इसका वैल्यू आएगा नाइन क्यू का square plus six Q plus one, या इसका देख लें तो आएगा ए प्लस बी है तो इसका भी आ जाएगा नाइन क्यू का स्क्वायर प्लस बारह क्यू प्लस इसका देख लें तो टू है, टू टू ज़ा फोर, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं, तो ए स्क्वायर बराबर देखिए इसको मान लेते हैं हम एम, क्या मान लेते हैं एम, तो हो जाएगा थ्री एम या सॉरी इसको मान लेते हैं हम के मान लेते हैं, ज़्यादा बेटर है क्योंकि प्रश्न जो कहता है हमें उसके थोड़ा सा उसे डिफरेंट चल के देखते हैं क्योंकि मान तो उतना ही आना है। तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, वहाँ भी हमने के माना था तो यहाँ भी के मान लेते हैं, इसको के लिखिएगा। अब देखिए इसमें से क्या कॉमन लिखे कि थ्री निकले, तो सबसे थ्री कॉमन निकाल लेते हैं, तो हो जाएगा अंदर थ्री क्यू का square plus two Q plus one, ठीक है। या यहाँ भी थ्री निकालते हैं तो थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस फोर क्यू, देखिए तीन इकाई तीन तो एक बाहर निकल जाएगा तो तीन एक चार, कोई दिक्कत नहीं है लिखने में। या देखिए ए स्क्वायर बराबर थ्री के, या इसको मान लेते हैं हम, इसको के वन मान लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, इसको के टू मान लेते हैं तो थ्री के टू प्लस, ठीक है, देखिए प्लस वन बाहर निकाल लेते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा, वन छोड़ देते हैं, ठीक है। तो थ्री के प्लस वन यानी इन दोनों को सिर्फ कॉमन लेते हैं, इसको हम बाहर नहीं, क्योंकि इससे तो थ्री निकल नहीं रहा है। या अब देखिए इसको मान लेते हैं हम के थ्री, तो हो जाएगा थ्री के थ्री प्लस वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ K K one comma K two comma K three धनात्मक पूर्णांक है, क्या है धनात्मक पूर्णांक है, क्योंकि यहाँ हमने ऋणात्मक का प्रयोग कहीं पर नहीं किया है, जो भी हमने प्रयोग किया है वो धनात्मक का प्रयोग किया है, इसीलिए हो जाएगा हमारा प्रत्येक धनात्मक प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो होता है वो किस रूप में, थ्री एम, देखिए के है तो उसको एम मान लीजिए, कोई दिक्कत यहाँ नहीं है, हमने शुरू में ही एम लिखा तो आप एम लिख के भी बना सकते हैं। Three m comma three m plus one के रूप का होता है। अगर आपको मन है कि नहीं कि सर हम बेकार कर हम के नहीं मानेंगे, डायरेक्ट एम ही लिखेंगे और आंसर में तो एम लाना ही है, तो आप एम लिखकर अपनी मर्जी से आप बना सकते हैं। हम लोग के तो इसलिए लिखा क्योंकि पिछले प्रश्न में भी हमने के माना था, तो इसीलिए हमने के मान के बनाया, ठीक है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर पाँच ध्यान से देखिए तो कहता है यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, का प्रयोग कर दर्शाए कि धनात्मक पूर्णांक का घन, याद रखें घन यानी आपको क्यों करना है, इसके पहले हम वर्ग था मतलब स्क्वायर करना था, तो प्रश्न कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं, आप चाहें तो खुद भी बना सकते हैं, लेकिन चलिए थोड़ा सा हेल्प हम भी कर देंगे। तो यहाँ भी लिखेंगे हल, माना कोई धनात्मक पूर्णांक, जो ऊपर वाला है वो उतना ही लिखा है, माना कोई धनात्मक पूर्णांक ए और बी है जहाँ बी बराबर थ्री, क्योंकि देखिए थ्री यहाँ नाइन है तो इसको हम थ्री के रूप में थ्री का स्क्वायर के रूप में हम लिख सकते हैं, तो ठीक है इसको हम थ्री ही मान लेते हैं। तो अब लिखते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा, ठीक है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा हो जाएगा ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर, ठीक है यहाँ जो बी का वैल्यू है वो हमने थ्री माना है, जहाँ जो क्यू है वो जीरो से छोटा होना चाहिए और ठीक है जीरो से बड़ा या बराबर आर होना चाहिए, और जो आर जो होना चाहिए वो बी से छोटा है, यानी बी का वैल्यू थ्री है, ठीक है इसीलिए ए बराबर हो जाएगा हमारा थ्री क्यू या थ्री क्यू प्लस वन या थ्री क्यू प्लस टू, ठीक है। चलिए जहाँ क्या है m एक पूर्णांक हो सकता है अगर हम माने आगे, ठीक है, जब एक काम करते हैं क्यू का वर्ग कहता ही है तो ए क्यू कर लेते हैं डायरेक्ट, तो थ्री क्यू का क्यू या देख लेते हैं यहाँ है थ्री क्यू प्लस वन का क्यू या थ्री क्यू प्लस टू का होल क्यू, ठीक है, आराम से आप कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ आराम से ए क्यू निकलेगा तो ये आपका हो जाएगा, देखिए ध्यान दीजिए, तो सत्ताईस का क्यू, तो सत्ताईस को आप ऐसे लिख सकते हैं नाइन इंटू थ्री क्यू का क्यू, या इसको देख लीजिए ए प्लस बी का होल क्यू पर निकालना है आपको, तो इसका वैल्यू आएगा सत्ताईस क्यू का क्यू प्लस सत्ताईस क्यू का square plus nine Q plus one. या देख लें इसका वैल्यू आप निकालें तो यहाँ भी ए प्लस बी का होल क्यू है, तो सत्ताईस क्यू का क्यू प्लस चौवन क्यू स्क्वायर प्लस छत्तीस क्यू प्लस आठ, क्योंकि दो का क्यू आठ होता है। तो अब देखिए ए क्यू बराबर नाइन इंटू थ्री क्यू का क्यू छोड़ देते हैं, ठीक है, बारी बारी से सबका निकालेंगे। इन सबों से देखिए नाइन हमें निकालना है, तो देखिए निकल जाएगा नाइन, यदि कॉमन निकालें तो यहाँ बच जाएगा थ्री क्यू का क्यू प्लस नौतिया सत्ताईस क्यू स्क्वायर प्लस क्यू, ठीक है। अब देखिए वन तो आपका निकल ही जाएगा क्योंकि वन में तो नाइन है नहीं, या यहाँ भी नाइन निकालते हैं तो हो जाएगा थ्री क्यू का Q plus six Q square plus four Q, इसमें देखिए नाइन नहीं है तो एट बाहर। चलिए ए क्यू इसको मान लेते हैं हम एम मान लेते हैं, या फिर के वन ही मान लीजिए, ऊपर भी हमने के मान था, अगर आपको एम मानना है तो आप एम मान सकते हैं। प्रश्न के अनुसार यदि आपको प्रश्न में लगता है कि एम रखना है तो एम मान के चलिए, इसको के टू इसको के थ्री, तो हो जाएगा नाइन के वन या nine K two plus one या nine K three plus eight, जहाँ K one comma K two comma K three जो हैं पूर्णांक हैं, ठीक है, पूर्णांक हैं। तो आप बारी बारी से लिख सकते हैं, अगर आपको बनाना नहीं कि अलग अलग करके तो आप अलग अलग करके बना सकते हैं, हमने एक जगह ही बनाए ताकि स्पेस बचे। तो चलिए तो आगे हो जाएगा, इसीलिए किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, क्योंकि यहाँ घन कहता था तो किसी धनात्मक पूर्णांक का घन जो होता है वो nine m comma nine m plus one या नाइन एम प्लस आठ के रूप का होता है, के रूप का होता है। यही आपके प्रश्न का आंसर था और चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया। तो ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।